जेनरे वन स्वागत है आपका वी नेशन ट्रिपल वन के एक नए एपिसोड में जो आपके लिए लेकर आते हैं इंडियन डिफेंस की प्रमुक अपडेट्स को सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा आज के अपने अपडेट के हम शुरुबात करने व लेकिन अब एक बहुत बड़ी रिपोर्ट सामने आई है यह दरसल रिपोर्ट में कहा जा रहा है कि एक नहीं दो नहीं बलकि दस से जादा कमपनीज जो है वो आपस में कमपीट कर रही है एक्राप के स्ट्रुक्शर असेम्बली की मैनिफैक्चरिंग के लिए जो के मुकत का रातम कर रहे हैं और बड़ी बात यह है कि यह SPV मॉडल के लिए एक बहुत बड़ी भूमिका को सुनिश्चित करने बाले है क्योंकि एमका का निर्माड SPV मॉडल के अंतरगती किया जाना है शुरुवात में रिपोर्ट में कहा गया था कि जो प्राइबेट कमपरिया है उनके अंदर हेजिटेशन है क्योंकि उनने कभी इतने बड़े प्रोग्राम को जॉइन नहीं किया है और उनके पास अनुभो भी नहीं है लेकिन अब यह चीज़ें बदलती नजर आ रही है और उनका वानना है कि वह इसमें अपना पार्टेसिपेस्टर सुनिश्चित कर स उनके तरफ से बहुत सारे जो इनुविटिव अप्रोच है वो देखने को मिलने वाली है और हमारी अगली बड़ी अपडेट भी इसजी को लेकर है है हैधरबाद इस्तित एक स्टार्टप जिसका नाम ब्लज एरो है इनके द्वारा सक्सेस्फुली भारत का पहला हाइड् पेराबिटर्स का अध्यन किया गया है और रिपोर्ट में कहा गया है कि भारत का यह जो पहला हाइड्रोजन इलेक्रिक प्रोपर्शन बेस्ट वर्टिकल टेक ओफ और लैंडिंग एक्राफ प्रोटोटाइप है इसने अपने सभी अप्डेटिक को पोरा किया है और आने व प्रोट प्रोग्राम को लेकर आ रही है तिजर्स मांक्टो को लेकर एक बड़ी रिपोर्ट साबने आई है चाहां पर बताया जा रहा है कि तेजर्स मांक्टो में इस्तेमाल होने वाला गैलियम नाइट्राइज बेस जो उत्ताम इसारेडार है यह अपने जो किया जाएगा तेजर्स मांक्टो काफी बड़ा प्रोग्राम है और इसके लिए जो अलग अलग का रहे हैं वो लगातार चल रहे हैं अनॉटिकल डिबलपेंट एजनसी तकरीबर एडिशनल 200 इंजिनियर्स को हायर करने वाली है जो कि टेस्टिंग और प्रोडेक्शन एक् प्रमुक ने तो यहां तक क्या दिया था कि 2025 में आपको इसकी पहली उडान तक देखने को मिल जाएगी अब उसको लिकरके तो हम अस्वस्त नहीं हैं कि 2025 में यह देखने को मिलेगी या नहीं मिलेगी लेकिन रोल आउट को लेकर के हम लोग काफी जादा confident है कि 2025 में हमें इ जाते जिस्मार्क वने का है और ये दोनों प्रोग्राम अपस में बारती वाइसना के ताकत बढ़ाने के लिए तयार हो रहे हैं हमारे इगली बड़ी बड़े जर्मनी को लेकर आ रही है जर्मनी ने भारत को अपना जो invitation है उसको extend किया है जहां पर भारत को चाहते है कि वह उनके euro drone जो की medium altitude long endurance drone होने वाला है इस प्रोग्राम में as an observer join करे और भारत के पास यह opportunity होगी कि भारत इसके development को closely monitor कर सकता है जो कि योरोप का एक most ambitious unmannerial vehicle program होने वाला है euro drone एक medium altitude long endurance unmannerial vehicle program है जो की officially जो है कई देशों के दार विक्सित किया जा रहा है अगर हम बात करें participation की तो यह remotely piloted aircraft system जो है यह basically airbus, result aviation, Leonardo के दोरा विक्सित किया जा रहा है जो कि करमसा Germany, France, Italy और Spain के दोरा operate किया जाएगा और इसमें जो strategic collaboration ह इनके बीच में सुनस्चित हो चुकी है अब यहाँ पर जो euro drone platform है यह बहुत साधा capable होगा क्योंकि इसमें आपको highly adaptable open architecture design देखने को बिलेगी जो कि इसे variety of missions का execute करने में सक्षम बनाएगी, whichever intelligence gathering हो, surveillance हो, target acquisition हो, यह फिर reconnaissance mission हो, यह सारे missions से execute किया जा सकते है यह एक बहुत ही versatile platform होगा और इसमें आपको बहुत सारे advanced sensors देखने को मिलेंगे, जैसे कि synthetic aperture radar, electro optical और infrared sensors देखने को मिलेंगे, इसके लवा जो tactical signal intelligence payload है, वो भी carry करने में सक्षम होगा, और इसे arm variant के तोर पर भी इस्तमाल किया जा सकता है, या हत्यार carry करने के लिए भी use किया जा सकता है, अब भ और ये platform कैसा होगा, भारत के लिए useful होगा या नहीं होगा, इन सब के बारे में भारत अपना जो निर्ने है वो बना पाएगा, और ये काफी जादा यहाँ पर एक बड़ा invitation है, अब भारत इसको accept करेगा या नहीं करेगा, इस पे अभी हम टिपड़ी नहीं कर सकते, क्योंक रिपोर्ट्स में कहा जा रहा है कि पाकिस्तान को जो 5 जनरेशन फाइटर रेक्राफ्ट है, इसका access 2030 तक मिल जाएगा, और ये भारत के लिए बिल्कुल भी सुबसंकेत नहीं है, विएरेशन टाइम्स की रिपोर्ट की बात मानें, तो इसमें पाकिस्तान के जो इंजिनिय रहे हैं, और अब यहाँ पर रिपोर्ट्स में कहा जा रहा है कि पाकिस्तान पूरे प्रयास में है, कि 2030 तक वो अपने बेडे में जो 5 जनरेशन फाइटर रेक्राफ्ट है, उसको शामिल करें, और ऐसे में अगर ये चीज़ होती है, तो भारत के लिए कहीं न कहीं ये देती बनी तो, और वो एक राप कोई और नहीं बलकि स्व 57 फैलन है, और अगर हम भारती अवायोसना के पूर्व अधिकारियों की बात मानें, तो उनका यहीं कहना है, कि अगर एम का प्रोग्राम हमारे पास 2035 के पहले नहीं आता है, तो हमारे पास स्व 57 फैलन ही इकलोता नहीं बना रहा है, क्योंकि अगर भारत ने अप 35 के तरफ देखा, तो आपको यह बता है, कि भारत अपने इंडियन मेड वैपन सिस्टम के इंटिग्रेशन की बात जरूर करेगा, और अमेरिका यह टेक आफर करेगा या नहीं, यह काफी जदा भी भी प्रिशन के घेरे प कर सकता है, तो आज किस वीडियो में बास इतना ही, बेल ते अगले वीडियो में कुछ और अपडेट्स के साथ, आशा करते हैं यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिए, नए है तो चनल को सब्सक्राइब करिए, बेल ते अगले वीडियो में तब तक के लिए जए है,